वेलकम तू लेसन नमबर वन ये है गूगल आड्स की इंट्रोडक्शन वीडियो हम जानेंगे कि गूगल आड्स कितने टाइट के होते हैं कैसे काम करते हैं ठीक है जी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले वाइ गूगल आड्स आप देखो अब ही अगर आप देख दर्शलएइब करते हैं इसे पहला फेस्ट यहाँ गूगल आड्स नथी पूमिनेट करते हैं बहला फेस्बूक एड्स affect लोग स्थार्च करते हैं वर फेस्वूक एडस में ज्यादा पैसे लोग खर्च करते हैं को गूगल एड्स पुराना एड नेट्वर्ग भी एक्मप पस Google Ads के जो product हैं जैसे कि search ad हो गया वो बहुत ज़्यादा कारगर भी है compared to Facebook Ads, ऐसा नहीं है कि Facebook Ads कारगर नहीं है, बट आगे जो आप इस course में समझोगे, कि कई चीजे ऐसी हैं जिसमें Google search ads को थोड़ा सा advantage है compared to Facebook Ads, ठीक है, तो Google Ads कितने type के होते हैं, तो main अगर आप देखोगे तो Google Ads को आप चार category में बाट सकते हैं, तो पहले हम उसको देखते हों क्या-क्या है, then हम उसको एक-एक को discuss करेंगे कि वो कैसे काम करते हैं, सबसे पहले Google search ads, ठीक है, और उसके बाद आता है आपका Google display ads, then we have Google shopping ads, then we have YouTube ads, तो यह major 4 categories हैं, जिसमें कि आप Google ads को बाट सकते हो, ठीक है, number 1, Google search ads, number 2, Google display ads, number 3, Google shopping ads, and number 4, YouTube ads, ठीक है, तो यह main 4 category में आप Google ads को बाट सकते हो, तो अब हम देखते हैं, कि यह 4 ads किस-किस टाइप की होती हैं, तो सबसे पहले आती हैं Google search ads, तो जैसा आप नाम से समझ सकते हो, अगर आप Google पे जाके कुछ सर्च करो, और वहाँ जो आपको ad दिखें, उसे हम कहते हैं Google search ads, ठीक है, तो एक example में आपको दिखाता हूँ, suppose करो, मैंने लिखा, doctor near me, ठीक है, अब आप देखो, यह सबसे उपर कुछ result आया, और यहाँ पे देखो, क्या लिखा हूँ है, add, यह देखो, green में लिखा हूँ है, add, मतलब, यह क्या है, Google search ads, प्लस, आप नीची आओगे, तो फिर आपको दिखेंगे ads, यह देखो, add लिख हुआ है, यहाँ भी add लिखा हुआ है, तो यह है, Google search ads, और यह जो बाकी results है, जिन पे add लिखा हुआ, यह आते है, through SEO, ठीक है, through SEO, और जहाँ पर यह add लिखा है, this is part of Google search ads, ठीक है, और आप एक चीज़ देखो, यहाँ पे खाली text लिखा है, क्या यहाँ पर आपको इमिज द दिखरी है, कोई video दिखरी है, नहीं दिखरी है, तो यह कौन सी ads है, यह है, text ads, ठीक है, यह कौन सी ads है, text ads, ठीक है, जी, बहुत ही असान, तो पहला था Google search ads, then we have Google display ads, ठीक है, अब Google display ads क्या होती है, तो suppose करो मैं गया इस website के, click buzz पे, अब आप देखोगे, click buzz पे मुझे कुछ दिखेंगे banners, जैसे यह banner दिख रहा है, प्लस यह देखो यह banner दिख रहा है, और देखो नीचे और देखो यह banner दिख रहा है, यह सब किसके part है, यह part है, Google, देखो यह banner दिख रहा है, तो यह किसके part है, Google display ads, जैसे अगर आप यहाँ click करोगे ना, तो देखो आ रहा है, ads by Google तो ये हैं देखो आ रहा है ये भी Google का है तो ये सब किसके पार्ट है गूगल डिस्प्ले एड्स ठीक है बहुत ही ज्यादा सिंपल अब देखो गूगल डिस्प्ले एड्स के थुरू आप 90% से ज़ादा इंटरनेट यूजर्स तक पहुँच सकते हो ये इतने पावरफुल है गूगल डिस्प्ले एड्स तो आपने देखा सर्च एड्स क्या होते हैं जैसे आप गूगल पर जाके सर्च करते हो उसे हम कहते हैं सर्च एड्स अब इनमें बड़ी सारी चीजें हैं जो उसमें भी बड़ी सारी चीजें हैं गूगल डिस्प्ले एड्स में भी अलग अलग टाइप के बैनर होते हैं कैसे मैं अपने पर बैनर दिखा सकता हूं तो वह सब एक ब्रॉड डीप कॉंसेप्ट है पहले आप एक ओवर्व्यू समझ लो कि आप किसी वेब साइट पे बैनर आगे आप लेसंस में समझोगे कि और कौन कौन से बैनर होते हैं और यहां पर मुझे जूते दिख रहे हैं इमेज दिख रही है और इसे क्लिक करके मैं जाके प्रॉडक्ट खरीच सकता हूं तो इसे हम कहते हैं गूगल शॉपिंग एड्स ठीक है जी क्या कहते हैं गूगल शॉपिंग एड्स जहां पर मैं जस्ट प्रॉडक्ट को क्लिक करूँ और खरीद लूँ अब एक चीज ध्यान दो इसके नीचे भी आड दिख रही है बढ़ क्या इस एड के अंदर आपको प्रॉडक्ट दिख आप यूट्यूब पे जाते हो आपको बड़ी सारी अड्स दिखती है है आप कोई भी वीडियो देखते हो बीच में एड आ जाती है तो वो किसका पाट है अगेन यूट्यूब एड्स ठीक है जी तो यह चार मेजर टाइप के हैं एड्स जो कि आप गूगल से रन कर सकते ह तो display ad में एक और ad आती है and that is gmail ads, gmail ads, कई बार क्या होता है, आप gmail पे हो, आप promotion tab खोलोगे न, वहाँ पे आपको ads दिखते हैं, ठीक है, वो किसके पार्ट है, gmail ads का, और gmail ads पार्ट है, display ads का, और display ads इसका पार्ट है, again आपको पता ही है, google ads, ठीक है, तो major 4 category में हम बाठ सकत है, search ad, जैसी google पे जा कि आप कुछ search करते हो, तो जो आता है, वो है search ad का, then we have display ad, जो banners दिखते हैं, वो सारे, most of the banners are part of google display ads, then we have gmail ads, जो आपके inbox में दिखती है, आपको promotion tab में दिखता है, then shopping ads, आप google पे कुछ सर्च करते हो, आपको product दिखता है, this is shopping ad, then we have youtube ads, जो आपको youtube ads दिखती है, तो यह चार major categories है, google ads की, ठीक है, so that's it, from today's lesson, आज जो आपने सीखा, कि google ads कितने type की होती है, ठीक है जी, thank you so much.